हेलो स्टूडेंट्स, हम सेंट्रलाइज्ड बस आर्बिट्रेशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जहाँ पे हमने देखा था कि सेंट्रलाइज्ड बस आर्बिट्रेशन में एक कॉमन uh, हमारा कंट्रोलर होता है, एक सेम कंट्रोलर, सिंगल कंट्रोलर होता है, जो कि मैनेज करता है बस के एक्सेस को। सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उस कंट्रोलर की ही होती है कि अगर मल्टीपल डिवाइसेस सेम टाइम पर बस का एक्सेस चाह रहे हैं तो बस का एक्सेस किसको देना है। यह है हमारा सेंट्रलाइज्ड बस आर्बिट्रेशन। इसमें हम तीन मेथड्स डिस्कस कर रहे थे, जहां पे हमने देखा था ये जो सेंट्रलाइज्ड बस आर्बिट्रेशन है, इसमें जो फर्स्ट आर्बिट्रेशन मेथड है वो है डेजी चेनिंग, जिसको हमने लास्ट अपना जो लेक्चर था उसमें डिस्कस किया था। हमने देखा था कि कैसे कंट्रोलर सीरियली जो हमारा बस ग्रांट सिग्नल होता है उसको प्रपोगेट करता है इन केस अगर बस फ्री रहती है और किसी डिवाइस को उस बस का एक्सेस चाहिए होता है। हमने डिस्कस किए थे उसके कुछ डिसएडवांटेज, लाइक कि वहाँ पे प्रपोगेशन डिले हो रहा था क्योंकि जो सिग्नल है वो सीरियली ट्रांसमिट किया जा रहा था, तो जो पोजीशन है डिवाइस की पास में कंट्रोलर के प्रायोरिटी उसको दी जा रही थी, मतलब फेवर हो रहा था एक तरीके से अगर बोला जाए उस डिवाइस का कि वो उसकी पोजीशन पास में है तो चलो उसको दे दिया। अब वो सीरियली प्रपोगेट कर रहा था आगे जितने भी डिवाइसेस हैं उससे प्रॉब्लम थी थोड़ी इसको। और एक और प्रॉब्लम ये थी कि अगर हमारा जो डिवाइस है कोई भी एक मास्टर, अगर वो डाउन हो जाता है तो क्योंकि सिग्नल सीरियली प्रपोगेट किए जा रहे थे तो वो पर्टिकुलर जो डिवाइस है वो सिग्नल का प्रपोगेशन अपने आगे वाले डिवाइस में नहीं कर पाएगा। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स थी। सिंपल था ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम्स जो है वो बहुत बड़ी हैं। तो इसके लिए हमने अपना सेकेंड बस आर्बिट्रेशन मेथड जो कि सेंट्रलाइज्ड का है वो आया, इंट्रोड्यूस हुआ, और उसका नाम है Polling. Polling मेथड में भी सेम सिनेरियो है, एक एक कंट्रोलर है और मल्टीपल डिवाइसेस हैं जिनको हम मास्टर बोल रहे हैं, जिनको चाहिए बस का एक्सेस कुछ डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए। पर यहाँ पे डेजी चेनिंग की जो बस ग्रांट लाइन थी वो हमने रिप्लेस कर दी है पोल लाइन से। चलिए एक बार डायग्राम बनाते हैं और उसके बाद मैं आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी।
यहाँ पर होता है एक कंट्रोलर। ये कंट्रोलर इसलिए है ताकि ये बस के एक्सेस को मैनेज करे। अब क्योंकि सेंट्रलाइज बस आर्बिट्रेशन है तो एक सेंट्रलाइज डिवाइस चाहिए होगा जो सब रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी की होगी कि किसको बस का एक्सेस देना है इन केस ऑफ अगर दो डिवाइसेस या दो से ज्यादा डिवाइसेस एक टाइम पे बस का एक्सेस चाह रहे हैं। अब यहाँ बना लेते हैं जल्दी से हम मास्टर्स। तो फॉर एग्जाम्पल ये मेरा है मास्टर वन, हम यहाँ पे बनाएंगे एक और मास्टर जिसको हम नाम दे देंगे मास्टर टू, एक और मास्टर बनाएंगे जिसको हमने नाम दिया है मास्टर। अब एक काम करते हैं, बहुत सारे डिवाइसेस आ सकते हैं तो लास्ट में हम बस एन लिख देते हैं। सिमिलरली हर मास्टर के पास जैसा डेजी चेनिंग में हुआ करता था एक होगा बस एक्सेस लॉजिक। तो यहाँ पे हम लिखेंगे bus access logic of master one. Similarly यहाँ पे भी एक मास्टर टू है जिसका बस एक्सेस लॉजिक है एंड सेम मास्टर थ्री के पास या सॉरी मास्टर एन के पास उसका बस एक्सेस लॉजिक होगा। तो ये है इसका बस एक्सेस लॉजिक। यहाँ पर हमारी जो बस ग्रांट लाइन थी जो डेजी चेनिंग में थी उसको हमने रिप्लेस कर दिया है पोल लाइन से। तो यहाँ पे हमारी पोल लाइन होती है और एक और चीज, जितने हमारे डिवाइसेस होते हैं उसके अकॉर्डिंग ही हमें पोल लाइन लगानी पड़ती है। अब तो हम यहाँ पे एक काम करते हैं, अभी फिलहाल के लिए तीन पोल लाइन लगा लेते हैं या चार पोल लाइन कर देती हूँ। अभी मैं इसको डिस्कस करूंगी कि ये, ये चार या हम ये जो सिलेक्शन है पोल लाइन का वो कैसे करते हैं। तो ये है हमारी पोल लाइन। अब हर एक जो डिवाइस है वो बस की रिक्वेस्ट करेगा, तो उसके लिए हमें चाहिए होगी एक कॉमन बस रिक्वेस्ट लाइन। सबसे पहले हम इन सारे डिवाइसेस को कनेक्ट कर देते हैं ये पोल लाइन से। तो ये हमारा कनेक्ट हो गई। चलिए कंटिन्यू करते हैं इसको, और ये मेरा इससे कनेक्ट किया हमने, सिमिलरली इससे कनेक्ट किया। इस तरीके से आप इनको सबसे कनेक्ट कर दीजिएगा। सिग्निफिकेंस क्या है इन पोल लाइन का, हम अभी जब डिटेल में डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी, बट फिलहाल अभी हम डायग्राम कंप्लीट कर लेते हैं। अब मैंने क्या बोला, इन इन डिवाइसेस को अगर बस का एक्सेस चाहिए तो वो कंट्रोलर को रिक्वेस्ट करने वाले हैं। तो चलिए एक बना लेते हैं बस रिक्वेस्ट। तो ये हो गई मेरी बस रिक्वेस्ट लाइन।
जब बस का एक्सेस हमें किसी भी डिवाइस को मिल जाएगा इस कंट्रोलर के थ्रू, तो उस बस को, सॉरी, उस डिवाइस को एक सिग्नल देना पड़ेगा कि बस जो है वो मेरे एक्सेस में है या मैंने उसको एक्सेस उसका लिया हुआ है डेटा ट्रांसमिशन के लिए, तो बस अभी किसी और मास्टर या डिवाइस के साथ को नहीं दी जा सकती। तो उसके लिए हमारे जो मास्टर्स हैं इनको एक सिग्नल भेजना होगा इस कंट्रोलर के पास कि जो बस है उसका एक्सेस ले लिया गया है, अब बस जो है वो बिजी हो गई है। तो वो सिग्नल हमारा जाता है बस बिजी लाइन के थ्रू। तो यहाँ पे है ये पोल लाइन, फिर है हमारा बस बिजी लाइन और बस रिक्वेस्ट लाइन। अब यहाँ पे जो बस रिक्वेस्ट लाइन है उसको भी हम कनेक्ट कर देते हैं इन सारे मास्टर्स के साथ। तो ये मेरा हो गया कनेक्शन। बस रिक्वेस्ट लाइन का जो हमारा पाथ है, या अगर आप बोले जो हमारा एरो मैंने बनाया वो इस तरीके का बनाया है, क्योंकि ये जो रिक्वेस्ट है ये मास्टर के थ्रू भेजी जा रही है कंट्रोलर को। तो आप देखिए हर मास्टर कंट्रोलर को इस तरीके से रिक्वेस्ट कर रहा है। सिमिलरली अगर किसी को एक्सेस मिल गया है तो उसको सेंड करना पड़ेगा एक बस बिजी सिग्नल। तो सिमिलरली यहाँ पे हम एक बस बिजी सिग्नल बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने बनाया बस बिजी सिग्नल के लिए कुछ इस तरीके का। यहाँ पे जो फ्लो है बस बिजी सिग्नल का वो भी आप कुछ इस तरीके का देख रहे हैं। थोड़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये ऐसा इसलिए है क्योंकि जब किसी को एक्सेस मिल जाएगा उस मास्टर को सेंड करना पड़ेगा कंट्रोलर के पास बस बिजी सिग्नल कि भाई हमें जो है वो बस का एक्सेस मिल गया है। अब अगर कोई और डिवाइस एक्सेस चाहे तो उसको इस सिग्नल में क्या दिखे कि बस जो है वो बिजी है। तो ये हमारा एक जनरल छोटा सा डायग्राम है Polling का। अब चलिए इसको डिटेल में समझते हैं क्या हो रहा है। यहाँ पे जो पोल लाइन है, एक हर डिवाइस के पास क्या है, एक एड्रेस है। हर डिवाइस का एक एड्रेस है, इसका एक इंडिविजुअल एड्रेस है और इस मास्टर का भी एक इंडिविजुअल एड्रेस है। कंट्रोलर जनरेट करता है एक नंबर को, ये नंबर जाता है Polling लाइन के थ्रू, और क्योंकि हर डिवाइस के पास खुद का एक एड्रेस होता है तो वो एड्रेस इस नंबर से जो कि पोल लाइन में है मैच किया जाता है, और अगर मैच हो जाता है उस पर्टिकुलर डिवाइस का एड्रेस इस जनरेटेड नंबर से, तो क्या होता है उसका जो बस का एक्सेस है वो उस पर्टिकुलर डिवाइस को दे दिया जाता है। एक बार जब एक्सेस मिल जाता है तो जो मास्टर होता है वो बस बिजी लाइन में एक बस बिजी सिग्नल को सेंड कर देता है कि मैंने एक्सेस ले लिया है। अब कंट्रोलर इसके रिस्पॉन्स में टर्मिनेट कर देता है इन पोल लाइन के जो भी तुम आपके काउंट थे उनको क्या करता है, टर्मिनेट कर देता है थोड़ी देर के लिए। और कब तक करता है, जब तक कि जो एक्सेस है वो हमारा उस मास्टर के पास चला गया है।
तो जल्दी से एक बार देखते हैं कैसे वर्किंग है। वहाँ पे जो सीरियल प्रोपोगेशन हो रहा था बस ग्रांट का डेजी चेनिंग में, वहाँ पे उनको पोल लाइन से हमने रिप्लेस कर दिया। जिसको भी एक्सेस चाहिए वो रिक्वेस्ट कर रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है, एक नंबर जनरेट किया जा रहा है जो पोल लाइन में भेज दिया जा रहा है। हर डिवाइस के पास अपना एक एड्रेस है, device in the sense master, her device के पास अपना एक एड्रेस है। वो नंबर जो यहाँ पे पोल लाइन में भेजा जा रहा था वो उस एड्रेस के साथ मैच होता है। जहाँ पे जो एड्रेस उस नंबर के साथ मैच हो जाता है जिस पे डिवाइस का, वो क्या करता है, एक्सेस ले लेता है। इसके इसके एवज में वो क्या भेजता है, एक बस बिजी लाइन सिग्नल भेजता है। जैसे ही कंट्रोलर के पास बस बिजी लाइन आती है वो रिस्पॉन्स में अपना जो Polling प्रोसेस है वो टर्मिनेट कर देता है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे Polling प्रोसेस को उसके टाइम पे टर्मिनेट कर दिया जाता है और जो बस का एक्सेस है वो ग्रांट होने के बाद डिवाइस जो है वो कनेक्ट हो जाता है बस के साथ। तो इस तरीके से हमारा जो Polling प्रोसेस है वो काम करता है। अब अगर हम बात करते हैं इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की, तो स्टार्ट करते हैं एडवांटेजेस के साथ। हमारा जो Polling मेथड है वो किसी भी डिवाइस का फेवर नहीं करता, जैसे कि हमारा डेजी चेनिंग में हो रहा था। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये जो डिवाइस मास्टर वन है वो हमारा कंट्रोलर के पास है तो सबसे पहले हमने सिग्नल इसको दे दिया और फिर ये आगे भेजेगा अगर इसको नहीं चाहिए होगा, जैसा कि हमारा डेजी चेनिंग में हो रहा था। यहाँ ऐसा नहीं हो रहा, कोई भी फेवर नहीं हो रहा, बस एक नंबर जनरेट हो जा रहा है और वो नंबर इन एड्रेस से मैच हो रहा है। मैच होता है तो वेल एंड गुड, एक्सेस ले लो और अपना डेटा जो भी है कनेक्ट हो जाओ बस के साथ और जो भी ट्रांसमिशन या कम्युनिकेशन करना है वो कर लो। इसका दूसरा जो एडवांटेज है ये सिंपल है मेथड, ये जो मेथड है ये बहुत सिंपल है इम्प्लीमेंट करना, इतना कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, बहुत टफ नहीं है, सिंपल सा है। लाइंस बस यहाँ पे अटैच करनी है और हमारा बस एक्सेस लॉजिक जो है वो उन सारी चीजों को मैनेज करता है कि कौन सा एड्रेस कैसे कब जा रहा है, कैसे कनेक्शन हो रहा है। अगर हम बात करते हैं डिसएडवांटेज की, तो यहाँ पे जो पोल लाइन है वो ज्यादा होती हैं। अगर आप डेजी चेनिंग को थोड़ा सा माइंड में लाएंगे तो वहां पे क्या था, केवल तीन लाइन से ही हमारा सारा काम हो जा रहा था, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो जो पोल लाइन है इनका नंबर बढ़ जा रहा है। मान लीजिए हमारे हमारे जो पूरा सिनेरियो है उसमें हमारे पास चार डिवाइसेस हैं, तो उस केस में हमको टू टू की पावर टू, that is to, क्योंकि ये फोर हो जाएगा, इतने लाइंस चाहिए होंगे। इन केस ऑफ हमारे पास आठ डिवाइसेस हैं, आठ डिवाइसेस मतलब हमारे पास आठ मास्टर हैं, तो उस केस में ये जो Polling लाइन होंगी ये कितनी होंगी, तो ये होंगी टू टू की power three, that is I mean three, क्योंकि टू टू की power three is equals to एट। तो यहाँ पे जो Polling लाइन होंगी वो होंगी हमारे पास थ्री। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस हैं जिसके थ्रू हम ये सारी चीजें कर रहे हैं वो बढ़ रही हैं, और ऑब्वियसली अगर हमारी लाइंस बढ़ेंगी तो हमारा जो कॉस्ट है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। बट सिंपल सा मेथड है, ज्यादा कुछ डिफिकल्टी नहीं है। और हमने यहाँ पे जो मेजर डिफिकल्टी थी ना कि अगर एक डिवाइस फेल हुआ तो पूरा सिस्टम ही खराब हो जा रहा था, वैसा कुछ नहीं है। दूसरी चीज, कुछ फेवर नहीं हो रहा है कि पास में है तो भाई ठीक है आप ले लो एक्सेस सबसे पहले और उसके बाद अगर नहीं चाहिए तो आगे फॉरवर्ड करो। तो ये है हमारा Polling मेथड और हमने इसको थोड़ा सा कंपेयर किया अपने डेजी चेनिंग मेथड से। नेक्स्ट लेक्चर में हम इंडिपेंडेंट रिक्वेस्ट पढ़ेंगे जो कि सेंट्रलाइज्ड आर्बिट्रेशन का तीसरा मेथड है।